Hello student, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले exercise 1.3 का question number first, show that root five is irrational. ये आप लोगों का ऐसा क्वेश्चन है, जैसे ही मैं आप लोगों को समझाऊंगी root 5 को हम irrational कैसे प्रूव करते हैं, आप बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे कर सकते हो जिनमें आपको irrational प्रूव करना है, जैसे कि root two, root three, root seven, root eleven, root thirteen. तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके इसी वे में ही चलेंगे। तो सबसे पहले आपको प्रूव करना है कि show that root five is irrational number. Irrational number क्या होते हैं और रैशनल नंबर क्या होते हैं, उसके ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, आप वहाँ पर जाके इसको देख सकते हो। बहुत डिटेल स्टडी की हुई है irrational और रैशनल नंबर्स पे, that is so easy. तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। हम मान लेते हैं root 5 जो है आपका रैशनल नंबर है, तो हम सबसे पहले ही इसकी ऑपोजिट चीज़ मान लेंगे सो that last में आके हम बता सकें कि हमने कहीं ना कहीं गलती की है। तो root 5 is irrational, तो मैं मान लेती हूँ let us assume that root five is rational number. तो मैंने मान लिया कि root 5 जो है वो रैशनल नंबर है। अगर root 5 रैशनल नंबर है तो मैं इसको किस फॉर्म में लिख सकती हूँ, पी बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकती हूँ। You know very well कि रैशनल नंबर्स को हम p by q की फॉर्म में लिख सकते हैं, where p and q are integers and q is not equal to 0। But मैं यहाँ पर लिखूंगी p and q are co-primes and q is not equal to 0। They still are integers, but यहाँ पे मैंने एक और चीज़ मेंशन कर दी है कि ये क्या है, को प्राइम्स हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए अब को प्राइम्स क्या होते हैं। नाम से ही पता चल रहा है को प्राइम्स, जिनका कोई कॉमन प्राइम नंबर नहीं होता। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने 2 लिखा, ये मैंने 5 लिखा, इन दोनों में मैं इसको कैंसिल कर सकती हूँ? नहीं हो सकता कैंसिल, ये एज इट इज़ रहेगा। That means p by q की फॉर्म में लिख दिया, where p and q are co primes and q is not equal to 0। अगर मैं लिखती हूँ five by ten, five by ten को अगर मैं कैंसिल कर देती हूँ तो क्या आ जाएगा, one by two, one by two. अब ये क्या हो गए, दोनों के दोनों अलग अलग हो गए, को प्राइम्स, इनको हम कैंसिल नहीं कर सकते हैं। तो अब आगे क्या हो जाएगा, where q is not equal to 0। अब इसको एक और सिंपल लैंग्वेज में बोल सकते हैं कि जिनका एच सी एफ जो होता है वो सिर्फ 1 और कोई इनके बीच में कोई और एच सी एफ ना हो रहा हो, उसे हम बोलते हैं co primes. And q is not equal to 0। अगर q इक्वल टू 0 हो जाएगा तो हम इसको रैशनल नंबर नहीं लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, हम यहाँ पे करेंगे cross multiply. Root five q equals to P हो गया। अब हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। जब हमने स्क्वायर कर दिया तो root 5 से 5 हो गया, ये हो गया q square is equal to P square. यहाँ से आपको पता चल रहा है, अ, थ्योरम यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे 1.3। वो थ्योरम क्या कहती है कि पी स्क्वायर जो है वो 5 से डिविजिबल है, that means P भी 5 से डिविजिबल होगा। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, If p square is divisible by 5, that implies p is also divisible by 5. और क्या लिख सकते हैं, if 5 divides p square then 5 divides p। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। इसको अगर मैं और एक एग्जांपल देके समझाऊं तो p square आप कुछ भी मान लो, जैसे कि अगर मैंने p मान लिया 10, तो p square क्या हो जाएगा 100। तो p square यानी कि ये 5 से डिविजिबल है, तो दैट मीन्स p भी आपका 5 से डिविजिबल है। कोई और भी आप ले सकते हो कि अगर p square अगर मैंने मान लिया, p मान लिया 5 या 15 मान लिया, तो 5 तो ऑलरेडी है ही, 15 मान लिया, तो p square क्या हो जाएगा 225, 225 is divisible by 5, 45, और इसको ये भी 5 से डिविजिबल है, ठीक है। तो यही आप लोगों की थ्योरम है। तो इसको मैं मान लेती हूँ आपका फर्स्ट कंक्लूजन।
अब अगर p को 5 ने कम्प्लीटली डिवाइड किया तो वहाँ एक क्वोशेंट आएगा, तो मान लिया मैंने वो क्वोशेंट है m और रिमाइंडर आएगा 0 बिकॉज जो 5 है वो कम्प्लीटली डिवाइड कर रहा है p को। So by Euclid division lemma हम क्या लिखते हैं, dividend is equal to divisor multiply quotient plus remainder. तो यहाँ पर डिविडेंड हो गया आपका p, डिवाइजर है 5, क्वोशेंट हमने मान लिया है m और रिमाइंडर आया है 0।
तो मैं क्या लिख सकती हूँ, p equals to 5m where m is some positive integer. अब ये चीज़ आ चुकी है, अब दोबारा से इसको स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देते हैं। तो अब p square equals to twenty five m square है, तो यहाँ से मैं p square की वैल्यू निकाल रही हूँ फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। क्या लिखेंगे हम, five Q square, P square की जगह आ गया आपका फाइव क्यू स्क्वायर, यहाँ हम लिख देंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। अब 5 है, ये 25 है, इसको कैंसिल कर सकते हैं, क्या आएगा Q square equals to five M square. अब यहाँ दोबारा से आपके पास क्या चीज़ बन रही है कि if q square is divisible by 5 that implies q is also divisible by 5। तो यहाँ पर आ रहा था p square, यहाँ आ रहा है आपका q square, ये हो गया आपका सेकेंड कंक्लूजन।
तो यहाँ स्टार्टिंग में देखते हैं, सबसे पहले हमने माना था P and Q are co primes. Co primes मैंने आपको भी बताया कि जो एच सी एफ होता है जिनका वो सिर्फ 1 होता है, लेकिन यहाँ अगर आप देख सकते हो फर्स्ट कंक्लूजन से आपको पता चल रहा है कि P का फैक्टर 5 भी है, यानी कि इसको डिवाइड कर रहा है। यहाँ से सेकंड से आपको पता चल रहा है कि Q का फैक्टर 5 भी है, तो यानी कि दोनों में कॉमन फैक्टर क्या आ गया, 5। और जबकि हमने बोला था कि ये क्या है, को प्राइम्स हैं, दैट मीन्स इनका 1 के अलावा और कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, बट ये तो आ गया कॉमन फैक्टर। दैट मीन्स जो हमने एजम्पशन की है, जो हमने एज्यूम किया है कि रूट फाइव जो आपका रैशनल नंबर है वो रैशनल ना होकर क्या है, irrational. तो हम इसको अब लिखेंगे कैसे, तो हम लिखेंगे Here P and Q have common factor 5 which is contrary to our assumption, that is, क्या assumption थी हमारी कि रूट फाइव जो है रैशनल नंबर है, तो hence it is irrational number. तो हमारे पास प्रूव हो गया रूट फाइव जो है irrational नंबर। तो दोबारा से एक बार इन ब्रीफ देखते हैं। सबसे पहले हम, अ, हमने एज्यूम किया कि वो रैशनल है, रैशनल है तो मैं उसको p बाई क्यू की फॉर्म में लिख सकती हूँ, और मैंने p बाई क्यू की फॉर्म में लिखा और मैंने सोच, बोल दिया कि p और q जो है वो को प्राइम्स हैं, दैट मीन्स उनका एच सी एफ सिर्फ 1 है और कोई कॉमन फैक्टर उनके अंदर नहीं है। जब मैंने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो मुझे फर्स्ट इक्वेशन से पता चला कि जो 5 है वो p को डिवाइड कर रहा है। ऐसे ही वहाँ से मैंने जो इस पॉइंट को नोट करने वाली बात है, जब ये 5 जो है वो p को डिवाइड कर रहा है तो that means p is equal to five M मैं लिख सकती हूँ, यानी कि m जो है कुछ ना कुछ होगा, दैट मीन्स उसको मल्टीप्लाई करके वो p के इक्वल आएगा, where m is some positive integer. दोबारा से स्क्वायरिंग की, वहाँ से फर्स्ट इक्वेशन से वैल्यू पुट करी और सेकेंड कंक्लूजन में मुझे पता चला कि जो 5 है वो q को भी डिवाइड कर रहा है। तो मैंने तो माना था और कुछ कॉमन फैक्टर नहीं है, बट जो 5 है वो p और q दोनों को ही डिवाइड कर रहा है, दैट मीन्स वो हमारी जो एजम्पशन होगी वो रॉन्ग हो जाएगी। तो ये क्या हो जाएगा आपके पास, irrational प्रूव हो जाएगा। अगर मैं बात करती हूँ root two, root three, root seven, root eleven, root thirteen की, तो हर जगह पर जहाँ मैंने 5 लिखा है वहाँ पर हो जाएगा root 2, यहाँ 2, यहाँ स्क्वायरिंग कर देंगे तो यहाँ पर भी 2, यहाँ पर टू एम आ जाएगा, यहाँ पे फोर एम, इसका स्क्वायर कर देंगे फोर एम आ जाएगा। ऐसे ही कैंसिल करके आपके पास सारे नंबर आप इसको prove irrational कर सकते हो। Thank you, that's all for this video.